नमस्कार, Bihar के डिजिटल मीडिया का जनक Bharat Live देख रहे हैं आप। Bihar राजनीति का गढ़ है और यहाँ अगर परिंदा भी पर मारता है तो उसमें कुछ ना कुछ राजनीति होती ही है। नीतीश कुमार जी 2020 के परिणाम के बाद से ही जोड़ तोड़ की राजनीति कर रहे हैं। चाहे उपेंद्र कुशवाहा जी को अपनी पार्टी में पूरी पार्टी समेत विलय करवा लेना हो या फिर निर्दलीय विधायक सुमित सिंह को अपने खेमे में मिला लेना हो, एकमात्र बीएसपी के अल्पसंख्यक विधायक जमा खान को बुला करके अपनी पार्टी में शामिल करा लेना हो या फिर अलग-अलग भी कितने ऐसे वजह बने। हमने देखा लोजपा यानी कि चिराग पासवान वाली जो लोजपा थी उसके एकमात्र विधायक जो थे उससे भी अपनी पार्टी में शामिल करा लेने का मामला हो। नीतीश कुमार जी सिक्कों को जोड़ रहे हैं, घड़ा भरने की तैयारी में हैं, पेटी भरने की, तिजोरी भरने की तैयारी में है। ऐसे में देखें तो नीतीश कुमार जी हर क्षण इस प्रयत्न में लगे रहते हैं। अब कल के ही मामला देख लीजिए, एआईएमएमएम ओवैसी जी की जो पार्टी है पहली बार 2020 में Bihar में इंटर की और ऐसा इंटर की, ऐसा छाप छोड़ी कि सब तैयारी धरे के धरे रह गए और दलों के। आपको बता दें कि एआईएमएम ने पहले ही बार आकर के सीमांचल क्षेत्र में अपना झंडा बुलंद कर लिया और ओवैसी जी की पार्टी ने 5 सीटों पर अपना कब्जा जमा लिया, यानी कि एआईएमएमएम के 5 विधायक हैं। अब देखिए नीतीश कुमार जी कुछ करते हैं तो उसमें भी हमेशा राजनीति होती है। Bihar विधानसभा का शीतकालीन सत्र का अंतिम दिन था और जैसे ही इसका समापन समारोह हो रहा था उस दौरान राष्ट्रीय गीत से समापन समारोह किया गया। इस दौरान एआईएमएमएम के विधायक दल के नेता अख्तरुल इमाम जो हैं, इसके साथ एआईएमएम के विधायकों ने मना कर दिया राष्ट्रीय गीत गाने से। इसके बाद आपको बता दें कि जमकर हंगामा हो गया। जो ओवैसी जी की पार्टी के विधायक हैं उन्होंने इसके पीछे दलील भी दी। उन्होंने कहा कि संविधान में सर्वधर्म की बात की गई है, हम संविधान को मानते हैं, इसलिए हम राष्ट्रीय गीत नहीं गाएंगे। इसके बाद आपको बता दें कि जदयू के कदावर नेता हैं नीतीश कुमार जी के आ, काफी करीबी हैं, उपेंद्र कुशवाहा की बात कर रहे हैं हम। उपेंद्र कुशवाहा जी ने स्पष्ट रूप से कहा कि जो लोग राष्ट्रीय गीत गाने में इंटरेस्टेड नहीं है तो जबरदस्ती नहीं की जा सकती है। देशभक्ति को दिखाने का ये मापदंड नहीं है। देश के लिए प्रेम जो है अलग-अलग माध्यम से उभरता है लोगों का, तो ये देशभक्ति दिखाने का राष्ट्रीय गीत गाना मानक नहीं है। यानी कि जदयू एआईएमएमएम के विधायकों के साथ खड़ी हो गई क्योंकि संख्या उनकी 5 है। जदयू ने अपना काम कर दिया। BJP को यह चाल समझने में देर नहीं लगी और BJP कोटे से जो पूर्व मंत्री हैं, हम बात कर रहे हैं प्रेम कुमार, उन्होंने स्पष्ट रूप से कह दिया। प्रेम कुमार जी ने सीधे तौर पे कहा है कि एआईएमएमएम के विधायकों को ऐसा नहीं करना चाहिए था, उन्होंने ऐसा क्यों किया है, राष्ट्रीय गीत क्यों नहीं उन्होंने गाया है, इसकी उन्हें सफाई देनी चाहिए, इसका उन्होंने उन्हें कारण बताना चाहिए। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि राष्ट्रीय गान की तरह ही राष्ट्रीय गीत का भी जो है सम्मान करना चाहिए। वे विधायक हैं, एमएलए हैं, जनप्रतिनिधि हैं, तो ऐसे उन्हें नहीं करना चाहिए। यानी कि कुल मिलाकर बात यह है कि BJP और अगर बात करें तो जदयू आपस में पांच विधायक यानी कि एआईएमएमएम के विधायकों की करतूत को लेकर के आपस में भिड़े हुए हैं। एआईएमएमएम के साथ जहां जदयू खड़ी हुई नजर आ रही है, वहीं BJP ने सीधे तौर पर कड़े शब्दों में विरोध कर दिया है। बात विरोध तक ही नहीं है, BJP एमएलए संजय सिंह की माने तो एआईएमएमएम के जो विधायक हैं, पांच विधायक, उन्हें देश छोड़ करके चले जाना चाहिए, उनका जो पसंदीदा देश हो वहां चले जाना चाहिए। यानी कि BJP जहां एआईएमएमएम के विधायकों को देश से बाहर भेजने तक के खैबाद में जुट गई है, वहीं जदयू स्पष्ट रूप से विधायकों के साथ खड़ी दिख रही है। और एक बार फिर से जदयू और BJP में पांच विधायकों को लेकर के करवाहट बढ़ गई है। NDA दो फाड़ फिलहाल नजर आ रहा है। जरूर Bharat Live के साथ जो भी अपडेट होगा Bharat Live की टीम सबसे पहले आप तक पहुंचाएगी। इसके लिए जरूरत है कि Bharat Live की खबरों को आप यूं ही देखते रहें, शेयर करते रहें और हमारा मनोबल बढ़ाते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।
अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली nine three eight six eight one six seven double zero. धन्यवाद।